जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं हूं अभय और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार abhay excel computer में। दोस्तों, ट्रिपल सी की इस क्लास में आज हम डिस्कस करने वाले हैं ट्रिपल सी एग्जाम के लिए 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को। ट्रिपल सी फरवरी मार्च एग्जाम की सीरीज का ये तीसरा पार्ट है। इससे पहले दो क्लासेस मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं, जहां पर ट्रिपल सी एग्जाम की पिछली परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को हमने डिस्कस किया था। आज भी हम ट्रिपल सी की पिछली परीक्षाओं में जो क्वेश्चंस सबसे ज्यादा पूछे गए हैं उन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। दोस्तों, ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी हम कैसे करें या आप कमेंट बॉक्स में पूछते हैं। दोस्तों, ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है, कौन सा वीडियो देखना है, कौन सा क्लास हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने एक कंप्लीट वीडियो आपके लिए बनाया है। ट्रिपल सी की 1100 प्रश्नों की महामैराथन क्लास, उसे आप एग्जाम से पहले जरूर देखिएगा, क्योंकि एक वीडियो ट्रिपल सी एग्जाम को आपको टॉप कराएगा। और अगर आपके पास समय इतना नहीं है तो मैंने अपनी ई बुक तैयार की है, जिसकी लिंक वीडियो के नीचे दे रखी है, जहां पर 2000 क्वेश्चंस मैंने दिए हैं, उसे भी आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है अभय एक्सेल की class. Let's begin in this topic. पहला प्रश्न है आपका, इनपुट फाइल के अंत में कौन सा नियंत्रण वर्ड संकेत करता है? सभी प्रश्न हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में मैंने लिखे हैं ताकि किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत ना हो। अब यहां पर दोस्तों बात हो रही है इनपुट फाइल के अंत में कौन सा नियंत्रण वर्ड संकेत करने का काम करता है। एग्जाम में लाइनक्स और यूनिक्स की कमांड से संबंधित काफी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो यहां पर इसका राइट आंसर होगा option third control plus T. ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, एम ई ए द्वारा उठाया गया एक कदम कौन सा है, बताइए। एम ई ए का मतलब है जो हमारा विदेश मंत्रालय है। विदेश मंत्रालय ने ऐसा कौन सा कदम उठाया है, या फिर ये कहें कि विदेश मंत्रालय का सबसे सफल प्रोजेक्ट कौन सा है, तो पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट विदेश मंत्रालय का सबसे सफल प्रोजेक्ट कहलाता है। Option first is right. अब next, what is default view in Libre Office Writer? Libre Office Writer का डिफॉल्ट व्यू कौन सा है? Print view, slide view, normal view या फिर वेब व्यू।
आइए यहां पर हम libre office राइटर ओपन कर लेते हैं और डिफॉल्ट व्यू देखते हैं कि कौन सा है। यहां पर राइटर आपका ओपन है, जूम कर लेते हैं, यहां पर व्यू में चलते हैं तो देखिए बाय डिफॉल्ट हमारा नॉर्मल व्यू यहां पर लगा हुआ है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, नॉर्मल व्यू, ठीक है। इसके अलावा प्रिंट लेआउट व्यू जो होता है उसे भी हम डिफॉल्ट के रूप में मानते हैं, लेकिन यहां पर नॉर्मल व्यू दिया गया है, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन थर्ड नॉर्मल व्यू। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन libre office स्प्रेडशीट में डिफॉल्ट फॉन्ट नेम है? libre office स्प्रेडशीट का मतलब libre office calc में डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या होता है। ये तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। आइए यहां से हम राइटर से ही ओपन कर लेते हैं, न्यू पे जाके स्प्रेडशीट पर क्लिक कर देंगे तो हमारा libre office calc ओपन हो जाएगा। यहां पर जूम कर लेते हैं, साइड में आप देख सकते हैं दिया गया है फॉन्ट नेम का ऑप्शन। तो यहां पर बाय डिफॉल्ट में क्या है, लिबरेशन सैंस है। बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है, तो 10 होती है, यहां पर दी गई है। तो हमारा क्वेश्चन था libre office calc में बाय डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या होता है, तो लिबरेशन सैंस होता है। तो option second is right, note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, इसे आप ध्यान से देखते रहिएगा। अब नेक्स्ट, एस ए एस का पूर्ण रूप क्या है? ट्रिपल सी एग्जाम में बहुत सारे फुल फॉर्म से पूछ ले जाते हैं। एग्जाम का पैटर्न कुछ ऐसा होता है कि सभी के एग्जाम में एक जैसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं। किसी के एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं, जैसे कि हो सकता है आपके एग्जाम में 10-15 फुल फॉर्म हो जाएं और बगल में बैठे हुए जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके एग्जाम में एक भी फुल फॉर्म ना आए। ऐसा होता है ट्रिपल सी में, ठीक है। तो फुल फॉर्म काफी पूछे जाते हैं नॉर्मली। यहां पर पूछा गया है एस ए एस का पूर्ण रूप क्या है, बताइए। तो इसका फुल फॉर्म होता है स्टैटिकल एनालिसिस सिस्टम, ठीक है। Option second is right, note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, डब्ल्यू पी ए का पूर्ण रूप क्या है? डब्ल्यू पी ए, तो इसका फुल फॉर्म होता है वाईफाई प्रोटेक्टेड एक्सेस। ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में रिपीट हुआ है। अब नेक्स्ट, अतुल्य भारत ऐप के लिए विकसित किया गया है। मींस अतुल्य ऐप जो है वो किस लिए डेवलप किया गया है? अतुल्य भारत हमारे भारत का ही एक ऐप है, ये किस कार्य के लिए डेवलप किया गया है यहां पर पूछा गया है। हेल्थ के लिए, टूरिज्म के लिए, पॉपुलेशन के लिए या फिर एनवायरनमेंट के लिए।
तो जो आतुल्य ऐप है ये पर्यटन के लिए किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सेकंड टूरिज्म। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। हिंदी में और इंग्लिश में जो लिखा हुआ है इन दोनों नामों को आप याद रखिएगा। हो सकता है कि हिंदी में अतुल्य भारत ना दे, सिर्फ यही नाम आपको दे, तो दोनों आप माइंड में रखिएगा। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन आपको एक libre office impress में से एक से अधिक स्लाइड चयन करने की अनुमति देता है? मीन्स अगर आप libre office impress के अंतर्गत एक से अधिक स्लाइड को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो libre office impress का ट्यूटोरियल मैंने आपको पढ़ाया था, तो वहां पर इन सभी चीजों को समझाया था कि कैसे हम एक से अधिक स्लाइड को सेलेक्ट कर सकते हैं, एक से अधिक शेप को कैसे हम सेलेक्ट कर सकते हैं, कैसे ग्रुप बना सकते हैं, न्यू स्लाइड कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में यहां से पूछा जाता है कि libre office impress में स्लाइड इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है। तो स्लाइड को इंसर्ट करने के लिए हम उपयोग करते हैं कंट्रोल प्लस एम का। देखिए कंट्रोल प्लस यहां पर हम प्रेस कर रहे हैं और यहां पर स्लाइड्स इंसर्ट हो रही हैं। अब हम ये चाहते हैं कि हमारी दो स्लाइडें एक साथ सेलेक्ट हो जाएं या तीन सेलेक्ट हो जाएं, तो उसके लिए हमें क्या करना है, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्रेस करना है और स्लाइड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से ये तीनों स्लाइडें आपस में सिलेक्ट हो जाएंगी। ठीक है, तो एक से अधिक स्लाइड सेलेक्ट करना है तो इसके लिए control plus click each slide means control plus करके सभी स्लाइडों पर क्लिक करना है, वो स्लाइडें आपकी सिलेक्ट हो जाएंगी। अब next, L one is known as, L one का मतलब होता है दोस्तों लेवल वन एक हिसाब से। ठीक है, तो एल वन को हम प्राइमरी कैश मेमोरी के रूप में जानते हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड प्राइमरी कैश। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीट होता है, ठीक है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, ब्लॉक को श्रृंखला में कैसे शामिल नहीं किया जाता है? मींस इसमें से एक ऑप्शन ऐसा कौन सा है जिसके माध्यम से ब्लॉक को श्रृंखला में शामिल नहीं किया जाता है? Black sheep, orphan blocks, golden blocks या फिर जीनियस ब्लॉक्स। तो ब्लॉक को श्रृंखला में कैसे शामिल नहीं करते हैं? तो ऑर्फन ब्लॉक्स के द्वारा नहीं करते हैं। Option second is right. अब नेक्स्ट, libre office में मैक्रो कमांड किस मेनू में पाई जाती है? मैक्रो का मतलब मैक्रोस, ठीक है। तो यहां पर देखिए हम ओपन कर लेते हैं राइटर, जूम करते हैं और यहां पर चलते हैं टूल्स मेनू के अंतर्गत।
टूल्स मेनू में स्पेलिंग दी होती है, स्पेलिंग की शॉर्टकट की ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछता है। एफ सेवन होती है, ऑटोमेटिक स्पेल चेकिंग भी पूछी जाती है, शिफ्ट प्लस एफ सेवन होती है। ऐसे ही ऑटो टेक्स्ट की कंट्रोल प्लस एफ थ्री होती है। libre office से शॉर्टकट कीज और कौन सा फंक्शन किस मेनू में होता है ये काफी पूछा जाता है। एक 100 क्वेश्चन की मैंने पूरी libre office की महामैराथन क्लास कराई है, सॉरी मैराथन क्लास कराई है। जब से महामैराथन बनाया है महामैराथन का ही नाम आता है। तो 100 क्वेश्चन की libre office की मैराथन क्लास कराई है, उसे आप एग्जाम से पहले देख सकते हैं। यहाँ पर मैक्रोज के बारे में बात की गई है, तो मैक्रोज का ऑप्शन मिलता है हमें टूल्स मेनू के अंतर्गत। मैक्रोज के द्वारा क्या है कि हम खुद की शॉर्टकट की बना सकते हैं। जैसे कि आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं या ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं तो बाद में वो वैसे ही हमें दिखाई देता है। वैसे ही आपने जो भी वर्क किया है उनको रिकॉर्ड करने के लिए हम मैक्रोज का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा option third tools. Up next, tree topology में रूट नोड से जुड़ने वाली अन्य नोड को क्या कहते हैं, बताइए। तो ट्री टोपोलॉजी में रूट नोड से जुड़ने वाली अन्य नोड को हम चाइल्ड नोड के नाम से जानते हैं। Option first is right. Up next, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वतंत्र दुर्भावनापूर्ण कार्यक्रम है जिसे किसी भी मेजबान कार्यक्रम की आवश्यकता नहीं होती है? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड वायरस। ठीक है, वायरस एक दुर्भावनापूर्ण कार्यक्रम होता है जिसे किसी अन्य मेजबान कार्यक्रम की आवश्यकता नहीं होती है, ये खुद ही सबको बर्बाद करने में सक्षम होता है। अब नेक्स्ट, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में निम्नलिखित में से किस प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है, बताइए। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हम VoIP, voice over internet protocol का उपयोग करते हैं। इसका फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, किसी फाइल में सम्मिलित कुल पंक्तियों, शब्दों और वर्डों को गिनने के लिए कौन सी कमांड का उपयोग किया जाता है? एग्जाम में लाइनक्स और यूनिक्स की कमांड से संबंधित काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए जो ई बुक मैंने बनाई है वहां पर अलग से लाइनक्स यूनिक्स की कमांड भी मैंने रखी है। ठीक है, तो यहां पर पूछा गया है count the total number of line, मतलब हमारी जो फाइल है उसमें कितनी लाइनें हैं, कितने वर्ड हैं, कितने कैरेक्टर हैं। मींस वर्ड काउंट का वर्क कौन सी कमांड करती है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी डब्ल्यू सी। ठीक है, डब्ल्यू सी कमांड ये काम करती है। अब नेक्स्ट, भारतीय रेलवे द्वारा रेलवे आरक्षण का कार्य किसे सौंपा गया है? बताइए। तो रेलवे द्वारा आरक्षण का जो काम है वो आईआरसीटीसी को सौंपा गया है। किसे सौंपा गया है? आईआरसीटीसी। अब नेक्स्ट, एक तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए किस तकनीकी का उपयोग किया जाता है? मींस कोई फिगर है, उस फिगर के अंदर आप बहुत सारा डाटा छिपा सकते हैं, जिसको भी जानकारी है वही उस डाटा को प्राप्त कर सकता है, अन्य लोगों के लिए सिर्फ वह तस्वीर ही होगी। ठीक है, तो यहां पर पूछा गया है कि तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए किस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है? रूट किट्स, बिट मैपिंग, स्टेनोग्राफी या इमेज रेंडरिंग। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये भी आपका। अब नेक्स्ट, भारतीय मुद्रा चिन्ह रुपया। ठीक है, यहां पर आप सिंबल देख रहे हैं ना, ये सिंबल किन दो भाषाओं के मेल से बना है? देवनागरी अरबी, अरबी फारसी, देवनागरी रोमन या फिर उपरोक्त सभी। बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका I M E I stand for. I M E I होता क्या है, इसका उपयोग क्या है, इनसे काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए, एक प्रश्न यह पूछा जाता है कि खोजे हुए मोबाइल को खोजने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं। मीन्स जो मोबाइल खो गया है, अगर हम उसे प्राप्त करना चाहते हैं, उसे ट्रैक करना चाहते हैं, तो उसके लिए किसका उपयोग करते हैं? तो I M E I number का ही उपयोग करते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी, अर्थात ऑप्शन सेकंड इज राइट. ठीक है, याद रखिएगा। होता कहां पर है? तो मोबाइल में बैक साइड में अंदर आप देखेंगे तो वहां पर I M E I number दिया होता है। अब नेक्स्ट, वन टाइम पासवर्ड क्यों सुरक्षित है? बताइए। वन टाइम पासवर्ड सुरक्षित क्यों माना जाता है? देखिए, वन टाइम पासवर्ड को हम सेव इसलिए मानते हैं क्योंकि यह हर एक्सेस के लिए भिन्न होता है। इसका नाम ही है OTP, one time password, अर्थात ऐसा पासवर्ड जिसका हम केवल एक बार उपयोग कर सकते हैं। बाकी शेयर करना चाहें तो आप शेयर कर सकते हैं, जनरेट करना सिंपल है, ये तो ठीक है, लेकिन बात है सुरक्षित की, तो इसीलिए सुरक्षित है क्योंकि जितनी बार आप उपयोग करेंगे उतनी बार आपको नई ओटीपी ही मिलती है। अब नेक्स्ट, Every node connected to each and every node in which topology, means किस टोपोलॉजी में हर नोड प्रत्येक नोड से जुड़ी होती है, बताइए। अभी चैप्टर सिक्स के अंतर्गत मैंने आपको पढ़ाया था टोपोलॉजी के बारे में, तो वहां पर आपको मैंने बताया था मेश टोपोलॉजी के बारे में। मेश टोपोलॉजी में क्या होता है, सभी नोड एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, इसीलिए हम इसे कंप्लीटली कनेक्टेड टोपोलॉजी भी कहते हैं। ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चन में पूछा जाता है कि किस टोपोलॉजी को कंप्लीटली कनेक्टेड टोपोलॉजी कहते हैं, तो हम किसको कहते हैं, मेश टोपोलॉजी को। अब नेक्स्ट, थ्री डी प्रिंटिंग के खोजकर्ता कौन हैं, बताइए। Charles Hull, Larry Page, Steve Jobs या फिर बिल गेट्स। तो three D printing, three D printing के खोजकर्ता हैं Charles Hull. Option first is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पहले ब्लॉकचेन कार्यान्वयन वितरित किया गया, बताइए। क्या होगा इसका right answer? Bitcoin, Ethereum, both of the above या फिर नन ऑफ द अबव। कौन सा सबसे पहले ब्लॉकचेन कार्यान्वयन वितरित किया गया था? तो सबसे पहले की बात की गई है, ठीक है, तो यहां पर इसका राइट आंसर होगा बिटकॉइन, ठीक है, option first is right. अब नेक्स्ट, libre office राइटर में किसी फाइल को word document dot DOC format में सेव नहीं कर सकते, ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल आपका गलत है, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है नहीं कर सकते, जबकि आप वर्ड फॉर्मेट में भी उसे सेव कर सकते हो। अब नेक्स्ट, उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में स्क्रीन लॉक करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? मीन्स जैसे आप विंडोज में स्क्रीन को लॉक करने के लिए विंडो प्लस एल का उपयोग करते हैं। अब यहीं से एक क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में बन जाएगा कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में स्क्रीन को लॉक करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, तो विंडो प्लस एल का करते हैं। वैसे ही उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में स्क्रीन को लॉक करने के लिए हम control plus alt plus L का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? Control plus alt plus L. अब next, internet is one of the best known example of, internet किसका सबसे प्रसिद्ध उदाहरण है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर?
तो इसका राइट आंसर होगा option first WAN. Internet WAN का सबसे प्रसिद्ध उदाहरण है। वैन का फुल फॉर्म क्या होता है? वाइड एरिया नेटवर्क। क्या होता है? Wide area network. ऐसे ही लैन का full form local area network, MAN का full form metropolitan area network और शैन का कोई फुल फॉर्म यहाँ पर नहीं है। एक नॉर्मली भाषा में इसे हम स्टेट एरिया नेटवर्क कह सकते हैं, लेकिन ये अभी बहुत ज़्यादा प्रचलित नहीं है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा इसका? वैन। वैन कहाँ काम करता है? तो ये दो देशों के बीच में, द्वीपों के बीच में, महाद्वीपों के बीच में काम करता है। अब नेक्स्ट, एक माइक्रो कंप्यूटर सिस्टम में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू या प्रोसेसर एक सिंगल चिप में होता है जिसे माइक्रो प्रोसेसर कहते हैं। ट्रू या फॉल्स? ट्रू एंड फॉल्स के भी एग्जाम में काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लगभग 20-25 क्वेश्चंस ट्रू एंड फॉल्स के आ जाते हैं। कभी-कभी क्वेश्चंस की संख्या ज़्यादा भी हो जाती है, 25-30 हो जाती है और कभी कम भी हो जाती है। तो सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, यहां से आप याद रख सकते हैं। तो बिल्कुल सही है, एक चिप के रूप में, एक सिंगल चिप के रूप में होता है। Option first is right. अब नेक्स्ट, क्या प्रयोगकर्ता उमंग ऐप पर राज्यवार विभागों की सेवाएं एक्सेस कर सकता है? ट्रू या फॉल्स? उमंग का मतलब क्या है? The unified mobile application for new age governance. इसे सरकार ने इसीलिए डेवलप किया गया है ताकि जो भी सरकार की सुविधाएं हैं उन्हें एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर लोग एक्सेस कर सकें। तो बिल्कुल सही है, यहां पर प्रयोगकर्ता राज्यवार विभागों की सेवाएं को एक्सेस कर सकता है। Option first is right. अब नेक्स्ट, आरटीजीएस यूटीआर में कितनी संख्याएं होती हैं? आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या है? रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। क्या होता है? रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। और इसमें 22 संख्याएं होती हैं। कितनी? 22 संख्याएं होती हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप फेसबुक, व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम कहीं पर भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जो नंबर आपको मैं व्हाट्सएप के लिए दे रहा हूं वहां पर सिर्फ व्हाट्सएप पर ही आप कांटेक्ट करिए, उस पर कॉलिंग आप बिल्कुल भी मत करिएगा। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।